नमस्कार, विल्कम तु यू चैनल, अबॉं किचिन टेल्स, मैं हूँ एपिताब तो आज बनाएंगे बहुती टेस्टी चिकन हंडी बहुती डिलेशियस है वैसे इसका नाम सुन के पता चल ही गया कि ये मिट्टी की हंडीों में बनाए जाते है चूले के उपर रखे भीमी आज पे, काफी सारे टाइम लेकी ये पकाये जाते है पर आज कल के दोर में ये सारे चीज़े एरेंजमेंट करना काफी मुश्किल भी है तो चलिए, ये रेसिपी बनाते है गैस रवन पे और वो भी कराई में डाल के So, let's get started तो ये रेसिपी ना आप चिकन मारिनेशन की बिना ही बना सकते है जैसे कि आज मैं बना रही हूँ तो पहले कराई में 3 टेबल स्पून तिल देंगे और ये तिल गरम होती ही इसमें देंगे एक टीस्पून जीरा आदा इंज दाचीनी, दो से तीन लॉंग, दो से तीन हरी इलाइची थोर असा क्रश करके देंगे और 10 से 15 सेकिन के लिए इसे फ्राई करना है तो मेरे लगबग सारे वीडियो में आप देख सकते है कि मैं हमेशा गरम मसाला तेल में डालने से पहरे तो फ्राई करने के बाद अब देंगे एक का बारी कटीवई प्यास असे अच्छे से फ्राई करना है लगबग तीन से 4 मिनित तक फ्राई करने के बाद ऐसा ब्राउन कलर बन जाएगा ये दिखिए और अब देंगे इसमें दो टेबिल स्पून अत्रक लैसुन का पेस्ट और फिर से दो मिनिट तक इसे कुप करना है ताकि इसमें जो कच्छा पन है वो दूर हो जाए और फ्लेम बिलकुल लो टू मीडियम ही रखिएगा जादा बहाएगा मत और अब देंगे एक टीज्पून लाल मृच पाउडर, आदा टीज्पून हल्डी पाउडर, दो टीज्पून भूना हुआ जीरा धनिया पाउडर, आदा टीज्पून गरम मसाला पाउडर और थोड़ी देर के लिए इसे कुप करना है और बीच में न दो से तीन तेबिल स्पून पानी रा लिएगा ताकि ये मसाला जल न जाए तो लगभग तीन मिनित तक इसे पकाना है और फ्लेम बिलकुल low to medium ही रखिएगा और ये देखिए ये मसाला से तेल से परट हो रहा है इसका मतलब है मसाला अच्छे से कुख हो गया है और अब देंगे इसमें चिकन की पिसस तो यहां 600 ग्रम चिकन है चिकन आप बोनलेस या विद बोन ले सकते है और अब इसमें देंगे एक टीस्पून नमक और ये सारे चीजें अच्छे से मिक्स करना है तो मिक्स करने के बाद दो से तीन मिनिट तक इसे पकाना है और अब देंगे इसमें आधा कप टोमाइटो पीउडी आप टोमाइटो पीज़ भी दे सकते है और तीन परी मीट्स ती चौप करके देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करना है और तस मिनिट के लिए इसे पकाएंगे तो तस मिनिट बाद ये देखिए अब इसमें देंगे एक चोथाई कप दही फिर से इसे मिक्स करेंगे और अब इसमें देंगे दो तीहाई कप गरम पानी और एक टीस्पून कसोरी मिथी और फिर से लीड बंद करके दस से पंदरा मिनिट के लिए लो फ्लिम में कुप करना है तो पंदरा मिनिट बाद ये देखिए ये ओल्मोस्ट रेडी हो गया है अब देंगे इसमें तीन से चार टेबिल स्पून मलाई अमोल या डिलेक्टा की जो टेट्रा पैक आते हैं वो दे सकते हैं या फिर अब घर की बनाई हुई जो मलाई है वो भी दे सकते हैं तो ये द बन करके बारी कटी हुई धनिया पत्ता देंगे और लीड बन करके इसे चार से पांच मिनिट के लिए या फिर जब तक आप सार्व ना करें तब तक के लिए इसे लीड बन करके रखना है स्टैंडबाई मोड पे ताकि इसमें धनिया पत्ता की जो फ्लेवर है न वो अच् तो बन गया है बहुत ही टेस्टी चिकन हंडी और इनी स्टे फॉलो करके गैस पे आप बड़े ही आसानी से बना सकते हैं और इसे गर्म गर्म सर्फ करें प्लेन राइस, पुलाओ, रोटी या पराठे के साथ तो घर में जरूर ट्राइ कीजिएगा और अपने एक्सपीरिय के लिए चैनल को प्लीज सब्स्ट्राइब करके बेल आइकन को दवायेगा नोटिफिकेशन के लिए, so thanks for watching, see me in the next video, till then bye